C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब Sitar.
सबक नंबर उन्नीस, Lomdi aur Kauva, सफ़ा एक सौ उनचास। एक लोमड़ी दो दिन से Bhookhi थी। उसे कहीं भी खाने को कुछ ना मिला था। वो Shahar के करीब आ गई। अचानक क्या देखती है कि एक Darkht पर एक कौआ बैठा है। उस कौवे के मुँह में एक साबुत रोटी है। लोमड़ी के मुँह में पानी भर आया। उसने एक तरकीब सोची। सफा एक सौ पचास। वो कौवे की Taarif करने लगी। भाई कौवे, तुम कितने khoobsurat हो। तुम्हारे पर कितने khoobsurat है। तुम चाहे रावी में नहाओ या जहलुम में, तुम्हारा रंग एक जैसा ही रहता है। सचमुच तुम परिंदों के Raja हो। तुम्हारा गाना बहुत मीठा है, बांसुरी से भी मीठा। दिल तुम्हारा गाना सुनने को तरस रहा है। जरा गाना गाकर सुनाओ। सफा एक सौ इक्यावन। कौवे ने अपनी इतनी Taarif सुनी, वो फूल कर कुप्पा हो गया। उसने गाना गाने के लिए Chauch खोली। Chauch खुलते ही रोटी नीचे आ गिरी। सफा एक सौ बावन। लोमड़ी बड़े Chaav से उसे खाने लगी। कौवा मुँह देखता रह गया। ब्रैकेट में सिर्फ़ पढ़ने के लिए।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार, समई फनकार सुम्बुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi Bharat के ज़रिए पेश की गई।